नमस्कार, मैं कशिश और स्वागत है आपका NEXT9NEWS में। sachin pilot और मुख्यमंत्री ashok gehlot एक बार फिर से आमने सामने हैं। अब देखा जाए कि ये बात क्यों सामने आई, क्योंकि आज सोमवार के दिन जहां, अ, झुंझुनू में नजर आएंगे sachin pilot, तो वही ashok gehlot sukhjindersinghrandhawa और govindsinghdotasara के साथ टोंक में नजर आएंगे। वही टोंक जो एक तरीके से पूरा साम्राज्य माना जाता है sachin pilot का, वो वहां पर नजर आएंगे। अब देखा जाए यहाँ पर तो हमने आपको पहले भी जानकारियां दी थी कि 17 अप्रैल को बैठकें और रैलियां होगी, यहाँ पर जनसंबोधन होगा sachin pilot का अलग-अलग लोगों के साथ। अब यहाँ पर ashok gehlot की पहले कोई प्लानिंग नहीं थी, लेकिन अचानक से ये सामने आया कि अब ashok gehlot भी मैदान में उतर आए हैं। टोंक में वो नजर आ रहे हैं, जहां पर उन्होंने कहा कि वो विधायकों से फेस टू फेस दो टुक बात करेंगे, किस तरीके से आगे बढ़ना है और यहाँ पर चुनावों में जीत हासिल करने के लिए कौन सी रणनीतियाँ बनानी है। अब देखा जाए यहाँ पर तो माना ही जा रहा है कि 17, 18 और 20 अप्रैल की तारीख को sachin pilot और ashok gehlot उसी एरिया में घूमते नजर आएंगे। अ, sachin pilot झुंझुनू और जयपुर में नजर आएंगे, तो वहीं पर ashok gehlot टोंक में और अलग-अलग जगहों पे नजर आएंगे। तो कहीं ना कहीं माना जा रहा है कि दोनों अगर साथ में होते हैं तो शायद फायदा हो सकता है, लेकिन अगर दोनों अलग-अलग होते हैं तो यहाँ पर पार्टी को ही नुकसान होता नजर आएगा। अब इस बीच आपको बता दूं कि चर्चा जोरों पर लगातार बनी और मुख्यमंत्री गहलोत और पायलट के साथ होने के कई संकेत दिखाई दे रहे हैं, लेकिन साथ आएंगे नहीं आएंगे ये तमाम तरीके के सवाल बने हुए हैं। अब साथ ही साथ देखा जाए तो कुछ जगहों के नाम सामने आए, वो आपको बताना चाहूंगी, जिसमें कहा जा रहा है कि 17 अप्रैल यानी कि आज अजमेर, टोंक, नागौर, भीलवाड़ा, जोधपुर, बाड़मेर, जैसलमेर, पाली, सिरोही और जालोर विधा-, जिलों के विधायकों से वन टू वन संवाद करने की चर्चा जोरों शोरों पर बनी हुई ashok gehlot की। और यहाँ पर उन्होंने बताया कि इसी प्रकार 18 तारीख को उदयपुर, चित्तौड़गढ़ और प्रतापगढ़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, राज और यहाँ पर कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़, भरतपुर, धौलपुर, करौली, अ, जैसे जगहों पे नजर आएंगे। तो वहीं पर 20 तारीख को अ, श्री गंगानगर, हनुमानगढ़, जयपुर, चूरू, बे-, बीकानेर, अलवर, दौसा, सीकर, झुंझुनू इन जगहों पे नजर आएंगे और विधायकों से वन टू वन संवाद भी करेंगे। लेकिन देखा जाए तो इन्हीं सब एरियाओं पर कहीं ना कहीं sachin pilot भी आते नजर आएंगे और जनता से और विधायकों से फीडबैक भी लेते नजर आएंगे कि आखिरकार काम कैसा रहा इलाके में, किस तरीके से आगे बढ़ना है। अब देखा जाए यहाँ पर sachin pilot के कार्यक्रम की भी बात कर लेते हैं। कहा जा रहा है कि, अ, दोपहर 1 बजे यानी आज झुंझुनू जिले के खेतड़ी में शहीद श्योराम के गांव जाएंगे। ये केवल एक दिन के कार्यक्रम की शुरुआत है और इस कार्यक्रम को लेकर तैयारी तेजी से चल रही है। अब यहाँ पर जनता का तो ये कहना है कि अगर पायलट और गहलोत साथ में मैदान में उतरते और यहाँ पर विधायकों से और जनता से वन टू वन करते तो शायद इसका फायदा ज़्यादा ही देखने को मिलता। तो क्या आपको लगता है कि अभी भी समय है कि यहाँ पर दोनों को साथ आ जाना चाहिए? इस पर राय जरूर दीजिएगा और तमाम खबरों के लिए देखते रहिए NEXT9NEWS।